हेलो प्यारे बच्चों, welcome to Padho India. बच्चों, आज हम करेंगे क्लास फर्स्ट की रीडिंग अभियान हिंदी की वर्कशीट नंबर नौ और इसकी विषय या थीम है प्यारे फूल। शुरू करते हैं वर्कशीट को हल करना। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, आपने अपने आसपास बगीचे में तथा पार्क में कई प्रकार के फूल देखे होंगे। आइए आज हम सब मिलकर उन्हीं फूलों पर एक गीत गाते हैं। बच्चों, ये रहा गीत। गीत को गाते हैं। कितने कोमल, कितने सुंदर, कितने प्यारे प्यारे फूल, गुलाब कमल गेंदा चमेली, रंग बिरंगे प्यारे फूल, अपनी मीठी सुगंध फैलाकर। मीठी सुगंध का मतलब होता है अच्छी अच्छी महक। बगिया को महकाते फूल, गर्मी सर्दी बारिश सहकर दुख में सदा मुस्काते फूल, प्रकृति का वरदान है फूल, जन जन को पास बुलाते हैं फूल। यानी फूलों को देख करके हमारा उनके पास जाने का मन करता है। मुस्कान बिखराकर अपनी धरा को स्वर्ग बनाते फूल, मन को आनंद देकर जीवन में खुशियां लाते फूल, सदा रहो हंसते मुस्कुराते, यही जीवन का पाठ पढ़ाते फूल। प्रश्न देखिए बच्चों, विभिन्न फूलों के चित्र अपनी कॉपी में चिपकाइए या बनाइए और उनके नाम लिखिए। बच्चों, यहाँ पर हमने गुलाब, सूरजमुखी और ट्यूलिप का चित्र बनाकर रंग भर दिया है और उनके नाम भी लिख दिए हैं। प्रश्न दो देखिए, फूलों को हम कैसे सुरक्षित रख सकते हैं? अपने अध्यापक या अध्यापिका को बोलकर बताइए। बच्चों, फूलों को हमें छेड़ना या तोड़ना नहीं चाहिए। हम उत्तर लिखते हैं, हमें फूलों को छेड़ना नहीं चाहिए, हमें फूलों को तोड़ना भी नहीं चाहिए। इस तरह हम फूलों को सुरक्षित रख सकते हैं। आओ बातचीत करें। बच्चों, यहाँ पर चित्र को ध्यान से देखिए। दो बच्चे हैं, ये आपस में क्या बात कर रहे होंगे, हमें वही लिखनी है। ये बच्चा कहता है कि मैं रोज़ एक सेब खाता हूँ, तो यह लड़की बोलती है यह बहुत अच्छी बात है। बच्चों, यहाँ पर एक ज़रूरी जानकारी लिखी है कि अपने हाथों को साबुन व पानी से नियमित रूप से धोएं। बार बार हमें अपने हाथों को साबुन और पानी से धोते रहना चाहिए ताकि कोरोना कम से कम फैल सके। यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है।